बीते दिन ही अक्षे कुमार को लंडन से वापिस मुंबई लोटते देखा गया जुसके बाद फैन्स और जादा खुश हो गए कि अक्षे अपने वर्दे के लिए शायद वीकेंड बनाने आये हैं जुसके बाद वो कई प्रोजेक्स की शूटिंग करेंगे लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि अक्षे किसी विकेंड पर नहीं बलकि हड़ बड़ाहती अपनी फिल्म की शूटिंग छोड़ कर आए वो भी अपनी मा के लिए दरसल अक्षे कुमार की मा अरुणा भाट या इस समय मुंबई के हीरनन्दी अस्पताल के आईसियू में पिठ है अक्षे अपनी मा के बेख़धी करीब और लागले है इसलिए जैसे ही उन्हें इस बारे में पता चला वो तुरंथ अपनी शूटिंग लंडन सब को छोड़ कर वापिस आ गए हालकि कुछ रिपोर्ट्स में आक्टर की मा के हालत गंभीर बताई जा रही है लेकिन दैनिक भासकर को अक्षे कुमार के बेहत करीबी लोगों ने बताया है कि उनकी मा क्यूटिकल नहीं है उन्हें age related problem है इसके चलते उन्हें तीन दिन पहले admit किया गया था अब भले है अक्षे बिमार मा की सेवा के लिए वापस आ गया है लेकिन उन्होंने प्रफेशनलिजम की मुमें साख बेश की है अक्षे ने मेकर से उन सीन्स की शूटिंग जारी रखने के लिए कहा है जिसमें उनकी मौझूटकी की जरूत नहीं है क्योंकि उनका हमेश्वा से मानना है कि कितनी भी चुनोतिया क्यों ना हो लेकिन काम जारी लहना चाहिए और आपको बता दे कि अक्षे कुमार दस तारी को वैसे भी इंडिया आने की वाले थे उन्हें रक्षा बंधन की शूटिंग रिस्यून जो करनी थी उसके बाद एक छोटा सा फार्मली विकेशन का श्केडियूल भी था था मगर इन सब के बाद अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या वो सब श्केडियूल वैसा ही रहता है या फिर उसमें बदलाव किये जाते हैं क्योंकि अक्षे कुमार के पास अगले साल तक करीब आधा दर्जन फिल्में पाइप लाइन में है फिलाल अकी के पास नौ प्रोजेक्स हैं जिसमें से आठ तो फिल्में है और एक वेब सीरीज ये हैं बेल बॉटम जो हाल ही में रिलीस हुई है हम आशा करते हैं कि अक्षे की मदर जल्वी से जल्वी ठीक हो और फास से रिकवर हो ताकि अक्षे के चहरे पर जो परेशानी और मायूसी है वो जट पर दूर हो जाए बिटाउन की हर लेटिस्ट अपडेट सलिप्स की हर छोटी बड़ी गॉसिप्स आप सभी के चहीते सितारों की पूरी कहानिया सब कुछ मिलेगा आपको हमारे चानल इंडिया बॉलिवूड वारल पर जाने से भले हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें साथ ह हमारे चानल इंडिया बॉलिवूड वारल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नाव खुले